किचिन की प्रॉब्लम तो हम लेडीज की लाइफ में खतम होती नहीं है और गर्मियों में तो ये और बढ़ जाती हैं तो मैं निशाली की आई हूँ ऐसे अमेजिंग किचिन हैक्स जो ये सारी प्रॉब्लम्स आज ही सॉल्ड करतेगा और अगर आपको ये हैक्स यूसफुल लगे तो वीडियो को लाइक करके 50,000 लाइक तक ज़रूर पहुचा दे और चैनल को भी सब्सक्राइब करते तो मुझे तेरे गार्डन से ये रेग भरा हुआ में तो मुझे तेरे गार्डन से ये रेग भरा हुआ आप इसको इसके इंचे रख आप इसके उपड़ मत्का रख और इसमें पानी भर और इसके उपर ये रख और हो सके तो एक गीला कपड़ा इसके उपर आप इसका पानी पी तुझे मज़ए जाएगा ठीक है देखूँगी निशादीदी कर देशी जुगार काम तो करता है अब तयार हुए आई के लिए जूस पनाओ, एक काम करते हैं ऐसी सिच्वेशन के लिए चाश्री को पहले ही तयार कर लो बस डालो पतीले में पानी, चीनी और चीनी को अच्छे से मिलने तक पका ले गैस का फ्लेम बंद कर दे और अब इसे ठंडा होने के बाद किसी काच की बॉटल में स्टोर करके रख दे इसे आप चार से पाच दिन फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपको शर्बत बनाना है तो यूज करें इसी चार्शनी को और मजा ले शर्बत का अरे अर्थिती आप क्या का दही तो मुझे गाड़ा नहीं मिलता कभी अब मेरे भाई को गाड़ा दही चाहिए तो वो तो आप मिट्टी के बरतन में ही जमाना पड़ेगा क्योंकि ये सोग कर लेता है हमारे एकसेस पानी को और धही जमाने के लिए हमेशा दूद को बिलकुल हलका गुन-गुना रखें और उसमें डाले थोड़ा सा जामुन और ध्यान रखें जामुन आपका जादा खटा नहीं होना चाहिए और इसे अब रख दे पांच से छे घंटे किसी भी गरम जगा पे और यहां आप खुद ही रेख सकते हैं कि कितना गाड़ा दही जमा है सोब रिंग को जादा देनों तक फ्रिज में रखने से उसकी गैस चली जाती है और हमें लगता है यह तो खराब हो गई आप इसे फेक दे मैं आपको बताती हूँ कि आप इससे क्या मज़िदार चीज बना सकते हैं इस बचीवी कोल रिंग को डालें आप किसी भी आइस्क्रीम मोल्ड में और इसे फ्रीजर में 5-6 गंटे जमने रख दें इसी तरीके से आप किसी और जूस से भी पॉप्सिकल्स बना सकते हैं बस पांच से छे घंटे फ्रीजर में रखने के बाद लो बन गई हमारी बज़े हुई कोल रिंग से मज़ेदार पॉप्सिकल आइस क्रेम ये पदबुगाओ जारी है अपनी प्रिफ चेक करते हो ओ ओ ओ ये पालक खराब हो गई गर्वियों में अक्सर हमारी सबजियां खराब हो जाती हैं खासकर हरी सबजियां तो इन सबजियों को खराब होने से बचाने के लिए हमें करना क्या है हमें लेना है कॉटन का कपड़ा इस तरीके का उसे हलका सा गीला कर ले इसमें हरी सब्जियों को रखकर इसे फोल्ड करकर इसे फ्रिज में रखतें और अगर आपको हरा धनिया रखना है तो एक किसी भी कंटेनर में पहले बिछाएं टिशू पेपर उसके उपर रखें हरा धनिया और उसके उपर फिर टिशू बेपर लगा कर धकन लगा दें और इसे फ्रिज में रख दें इस तरीके से सब्जी को रखने में आप खुदी देख सकते हैं कि यह अभी तक किती फ्रेश है अगर आप कोल कॉफी के शौकीन है और आप उसे जादा देर फेट कर नहीं पीटना चाते हैं तो उसके लिए मैं आपको एक जट पर ठैक बताती हूँ उसके लिए आदे कप में मिलाएं 2-3 चमबच कॉफी अच्छे से मिलाने के बाद इनके बनाएंगे हम आइस क्यूब्स जिसके लिए इसे आइस ट्रे में डाल कर जमाने रखते हैं और जब भी आपको कॉफी पीने का मन करें तो दूद पे डाले कॉफी क्यूब्स अगर आप नीठा भीते हैं तो इसमें वो शुगर से रफ भी डाल दें और इसे 4-5 बारी अच्छे से शेक कर लें और मजले इस मज़ेदार जाग वाली कॉल्ड कॉफी का अकसर आपने देखा होगा जब भी हम कोई मीथी चीज जैसे जूर शेहत को खुला रखते हैं तो उसमें चीटियां या मक्हियां आ जाती हैं तो इससे बचने के लिए आप क्या करें तो उस खुले कंडेनर के ऊपर आप लगाएं सिल्वर फॉयल को इस तरीके से फिर इसे सिक्योर करने रबर बैंड से जब भी आपको जूस पीना हो तो आप यह तो फॉयल निकालने या स्ट्रॉ की मदद से पी ले तो कैसे लगे आपको यह देशी अमेजिन किजन है इन्हें आप भी अपनी लाइफ में जरू ट्राइ कीचे और मुझे कॉमेंस करके बताएं कि बनाइन आपकी लाइफ एजी और मैं मुझे आप नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाइबाइ